एक सर्वेक्षण की अनुसार देश में प्रति दिन कम से कम 40,000 लोग गाउं से शहर की और पलाइन करते हैं इतने बड़े स्तर पर होने वाले पलाइन का प्रामुक कारण ग्रामीड शेतरों में रोजगार की कमी है लेकिन जिस प्रकार के सपने सजोएं लोग शेहरों में आते हैं उसको पूरा करना आसान नहीं होता सीमित मासिकाई और मूलभूत आवशक्ताओं की कमी के कारण शहरों में भी आधिकांश का जीवन संघर्ष पून ही रहता है पलायन की समस्या का एक मात्र समाधान है ग्रामीर शेत्रों में प्रचुर मात्रा में उपलब्ध प्राकरतिक संसाधनों के साथ लोगों को वही रोजगार के साधन मोहया कराया जाए लोग शहरों में नौकरी ढूणने के बजाए खुद का काम शुरू कर सके यानि स्वरोजगार की तरफ मुर सके जहां नौकरी में वेतन की रूप में एक सीमित आय प्राप्त होती है वहीं स्वरोजगार में कमाई, हुनर और महनत पर निर्भर करती है स्वरोजगार के माध्यम से उपलब्द संसाधनों का पहतर उपयोग करके हम अपने साथ साथ कई अन्य लोगों को भी रोजगार दे सकते हैं और बहतर भारत के निर्माण में अपना योगदान दे सकते हैं। इस देश को प्रकृती ने दिल खोल कर अपने संसाधनों से संपन्न किया है। ऐसा ही एक मैत्वपूर्ण संसाधन है बास। बास उन प्रमुक नगदी फसलों में से एक है जिसकी खेती और रखरखाव अगर पेशिवर तरीके से किया जाए तो गाओं के लोगों को रोजगार का एक बहतर विकल्प मिल सकता है। बास सदियों से हमारे जीवन और समाच का एक महत्वपूर्ण हिसा रहा है। मनुष्य के जन से लेकर अंतिम सास तक बास किसी न किसी रूप में साथ रहता है। और तो और इसे हरा सोना भी कहा जाता है। पारंपरिक तरीके से बास से टोकरी, चटाई, पंखा और घर के अन्य छोटी-मोटी चीजों को बनाने का काम हमेशा से होता आया है। लेकिन इन सब चीजों की कीमत स्थानिय बाजार में कुछ ज्यादा नहीं मिलती है। अपने पारंपरिक ज्यान के साथ अब इसमें तकनीकी प्रशिक्षण को समाहित करने की जरूरत है। जिससे हम पारंपरिक चीजों के साथ राश्ट्री और अंतराश्ट्री बाजारों में उभरते मांग्यन रूप बास से अत्याधुने कुदपाद बना सके और अपने परिवार को आर्थिक रूप से मजबूत कर सके आपके हुनरमंद हाथ को सरकार के साथ साथ नैशनल बैंबू मिशन नाबाड स्वैम सेवी संथाएं तथा निजी शेत्र की संथाएं हर संभव सहायता देने के लिए तैयार हैं बांस की प्राकरतिक सुंदर्ता के कारण इसकी मांग साथ सज्जाए एवं डिजाइन की दुनिया में तेजी से बढ़ रही है इसकी अतिरिक्ट ऐसी कई नवीन्तम तक्नीक का विकास हुआ है जिससे लखडी, प्लास्टिक, स्टील वा कॉंक्रीट के उपियोग को बांस के द्वारा कम किया जा सके इतना ही नहीं, प्रदूशन का शिकार होती जा रही दुनिया अब प्लास्टिक के विकल्प की तरफ ध्यान दी रही है और ऐसे में बांस महत्वपून विकल्प के रूप में उभर रहा है बांस न सिर्फ कार्बन डायोकसाइड ग्रहन कर ओक्सिजन प्रदान करता है अपितु वातावरन से धूलकन को भी अवशोशित करता है विश्व बैंक रिपोर्ट के अनुसार भारत में प्रतिव्यक्ती कार्बन डायोकसाइड का उत्सर्जन प्रतिवर्ष 2000 किलोग्राम से अधिक है एक बांस प्रतिवर्ष लगभग 400 किलोग्राम कार्बन डायोकसाइड ग्रहन कर उसे ऑक्सिजन में बदल दीता है ऐसे में अगर हम सिर्फ बांच बांस के पौधे प्रतिवर्ष लगाएं तो देश को कार्बन न्यूट्रल बनाया जा सकता है बांस की जड़े जमीन के उपरी परत में ज्यादा फैलती है जिससे यह मिट्टी के उपरी परत को बान कर पानी के प्रवाकूर रोकने में सक्षम है और बार के खत्रे को भी बहुत हद तक कम करता है अगर आप चाहें तो सिर्फ बांस के उत्पादन से लाखों कमा सकते है देश से लेकर विदेशों तक बांस के उत्पाद की खुब मांग है बांस की बढ़ने की गती इतनी तिव्र होती है कि एक वर्ष में प्रती एकड़ 30 टन बांस का उत्पादन किया जा सकता है बांस दुनिया में सबसे तेजी से बढ़ने वाले पौधों में से एक है उप्यूग परिस्थितियों में ये 24 घंटों में 3 फिट की उचाई तक बढ़ सकता है अन्य पौधों से अलग बांस केवल 3 से 5 वर्षों में ही परिपकवता तक पहुँच जाता है बांस को हर जगह लगाया जा सकता है उस जगह पर भी जहां अन्य फसल उप जाना आसान नहीं है जितने पानी की जरूरत गन्ने की खेती में होती है उससे कम बांस के लिए चाहिए बांस आमतोर पर जंगल में 3 से 4 टन प्रती हेक्टेर प्रती वर्ष प्राप्त किया जा सकता है वहीं खेती के माध्यम से बांस की उपज 25 तर टन प्रती हेक्टेर प्रती वर्ष तक होती है सूखे शेत्रों में भी जहां अन्य फसलों को उपजाना गठिन है वहाँ विशेश प्रजाती की बांस लगा कर वह उसका समूचित प्रवंधन करके 10 टन प्रती हेक्टेर उपज प्राप्त की जा सकती है चावल और गन्ने से कई गुणा ज्यादा मुनाफा बांस की खेती से हो सकता है आज बांस का सालाना कारोबार हजारों करोड का है दुनिया भर में बांस का प्रयोग कर तेरा सौ से ज्यादा वस्तूओं का निर्माण हो रहा है कागज, फरनीचर, भवन निर्माण उद्योग, दवाउत पादन, अगरबत्ती, हैंडिक्राफ्ट समीत कई ऐसे उद्योग हैं जहां बांस का खूब इस्तिमाल होता है इसके अलावा संक्रमन का इलाज करने और घावों के उपचार में तेजी लाने के लिए बांस का उप्योग लोग चिकित समे किया जाता है बांस स्टील की तुलना में मजबूत सनरशना है और इसे व्यापक रूप से निर्माण उद्योग में उप्योग किया जाता है इसके अलावा बांस का उप्योग फर्ष, फर्मीचर, घर की दिवारों, स्केट बोर्ड, साइकल फ्रेमों और हेलमेट के निर्माण में भी किया जाता है जर्योद्योग, पतंग वा अन्य हैंडिक्राफ्ट के साथ साथ इंटरनेशनल डिजाइन की अनेक वस्तुएं बांस से तैयार किये जाते हैं बांस असिमित रोजगार के संभावना वाला शित्र हैं, जहाँ पर आप अपने साथ साथ कई अन्य लोगों को भी रोजगार दे सकते हैं बांस की रुपाई से लेकर उसके रख रखाव, कटाई, फिर उसको पेशेवर तरीके से साचे में ढालना और फिर बाजार के मांग के हिसाब से सामान बनाने तक हर खदम पर रोजगार ही रोजगार हैं बांस से आधुनिक हैंडिक्राफ्ट के सामान, फर्ष, फर्नीचर, घर की दिवारों, घरों के साथ सज्जा के सामान आधी बनाने से आपका खुनर दुनिया के कोने कोने में फैल सकता है जहां स्थानिय बाजारों में बांस की एक टोकरी की कीमत बहुत कम हो सकती है वहीं आधुनिक हैंडिक्राफ्ट की चीज, घर के साथ सज्जावट के सामान, घरेलू उप्योग की वस्तुएं, सोफे, कुर्सियां या फिर अन्य फर्नीचर आदी बाजारों में हजारों में बिखते हैं इन सब आधुनिक चीजों को बनाने के लिए होनर को सीखने की जरूरत है इसके लिए कई सरकारी संस्थान प्रशिक्षन दे रही है बांस के उद्योग में पारमपरिक ज्यान के साथ साथ तकनीकी ज्यान को बढ़ावा देने के रास्ते पर सरकार अग्रसर है ताकि तकनीकी प्रशिक्षन दे कर हर उद्यमी को हुनर मंद बनाया जा सके देश के 18 राजियों में बांस की पैदावार होती है यूरोपियन यूनियन के माध्यम से इन में से 9 राजियों में बांस से संबंधित योजनाय चलाई जा रही है बांस की खेती से लेकर आधुनिक हैंडी क्राफ्ट के उत्पाद बनाकर बाजार में बेचने तक हर जगह पर रोजगार के मौके हैं आज के समय में महिलाई भी बांस के रोजगार से जुड़कर स्वाव लंबी हो रही है बेश भर में कई लोग अपने हुनर और मेहनत से बांस के शित्र में नाम और पैसा दोनों कमा रही है उनके द्वारा बनाए गए सामानों की तेश से बाहर विदेशी बाजार में भी भारी मांग है हमारे देश में भी हजारों लोग बांस से जुड़े कोटे रुद्योगों के माध्यम से अपना जीवन्यापन कर रही है लेकिन उचित प्रशिक्षण के आभाव में उनमें पेशिवर उच्सा की कमी है लेकिन अब शेत्र की तरक्की के लिए सरकार आगे आई है सरकार हर हुनरमंद व्यक्ती को उचित प्रशिक्षण दिलाकर बांस के व्यवसाई और व्यवसाई दोनों के लिए तरक्की का रास्ता खोल रही है सन 2018 से पहले बांस व्रिक्ष की श्रणी में आता था अता बांस को एक राज्य से दूसे राज्य ले जानी में डेर सारी कानूनी अर्चने थी और इसके लिए वन विभाग से अनुमती की भी जरूरत परती थी पर अब सरकार ने संसद में कानून पारिद कर इंडियन फॉरेस्ट एक्ट 1927 में संशोधन कर दिया है जिसके बाद बांस को अब पेड़ की श्रणी से हटा लिया गया है अब ये घास की श्रणी में है अब जंगल के बाहर के इलाकों में निजी शेत्र द्वारा बांस को उगाने, काटने या धुलाई पर किसी तरह का कोई प्रतिबंद नहीं होगा क्योंकि अब कानून के हिसाब से बास पेड़ नहीं बलकि सिर्फ एक घास है बास हमारी जिन्दगी को बनल सकता है बस जरूरत है उचित प्रशिक्षन के साथ इस व्यवजाय से जुरने की कर दो एक बास हमारी जिन्दगी को बनल सकता है